हाय दोस्तों, स्वागत है आपका पैशन कंपटीशन में। आज हम लोग केवीएस 2018 के जीके एवं करंट अफेयर के प्रश्नों को देखेंगे। तो आइए क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, दीपा कर्माकर ने मर्सिन तुर्की में जुलाई 8 2018 को जिम्नास्टिक वर्ल्ड चैलेंज कप में स्वर्ण पदक जीता। किस इवेंट में उन्होंने यह जीत हासिल की? पैरेलल बार एक्सरसाइज में, फ्लोर एक्सरसाइज या बार इवेंट या फिर वाल्ट इवेंट। तो किसमें उन्होंने यह जीत हासिल की? उन्होंने वाल्ट इवेंट में यह जीत हासिल की थी। अगर हम बात करें दीपा कर्माकर की तो इनका संबंध भारत के त्रिपुरा राज्य से है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि चिपको आंदोलन का संबंध किस राज्य से है? मध्य प्रदेश, झारखंड, उत्तराखंड या छत्तीसगढ़? तो चिपको आंदोलन का संबंध उत्तराखंड से है। यहाँ पर वनों की सुरक्षा के लिए यहाँ के लोगों द्वारा 1970 के आरंभ में एक आंदोलन चलाया गया था, जिसे चिपको आंदोलन कहा गया था। इसमें लोगों ने पेड़े पेड़ों को गले लगाया ताकि उन्हें कोई काट न सके और यह आलिंगन प्रकृति और मानव के बीच प्रेम का प्रतीक बन गया। चिपको आंदोलन के प्रणेता की बात करें तो इसके प्रणेता सुंदरलाल बहुगुणा थे। कभी-कभी क्वेश्चन ये भी पूछ दिया जाता है कि चिपको आंदोलन के प्रणेता कौन थे, तो कौन थे? सुंदरलाल बहुगुणा थे। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस देश ने 2018 में एशियाई खेलों की मेजबानी की? जापान, दक्षिण कोरिया, चीन या इंडोनेशिया? तो किसने मेजबानी की थी? इंडोनेशिया ने मेजबानी की थी। अगर हम एशियाई खेलों की बात करें तो इसे एशियाड नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है दोस्तों? एशियाड के नाम से जाना जाता है एशियाई खेलों को। और इसका आयोजन प्रत्येक चार वर्ष में किया जाता है। चार साल में एक बार इसका आयोजन किया जाता है। अट्ठारहवें एशियाई खेल का आयोजन 2018 में हुआ था और जो उन्नीसवां एशियाई खेल है इसका आयोजन 2023 में 2023 में कहाँ होगा? चीन में होगा। ठीक है दोस्तों, इसके पहले इंडोनेशिया में हुआ था, अब 2023 में इसका आयोजन चीन में होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2017 का ज्ञानपीठ सम्मान किसे प्रदान किया गया? ए रमेश कुंतल मेघ, बी जयंत महताब बोरा या सी शिव मेहता या डी कृष्णा सोबती। तो किसे प्रदान किया गया था? यह प्रदान किया गया था कृष्णा सोबती को। और यह तिरपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार था जो 2017 में प्रदान किया गया था कृष्णा सोबती को। वह कौन सा? तिरपनवा ज्ञान पुरस्कार था। अगर हम 2022 की बात करें तो इसमें सत्तावनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार 2022 में प्रसिद्ध कोंकणी लेखक दामोदर मावजो को प्रदान किया गया था। किसको प्रदान किया गया था दोस्तों?
दामोदर मौजो को। एक बार इसका नाम देख लीजिए इनका, दामोदर मौजो, ठीक है, दामोदर मौजो को प्रदान किया गया था सत्तावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी चीन, भारत और बांग्लादेश से होकर बहती है? चांगजियांग, ब्रह्मपुत्र, सिंध या फिर गंगा? तो कौन सी नदी होकर बहती है? ब्रह्मपुत्र। अगर ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र की लंबाई की बात करें तो वह है आपका लगभग 2900 किलोमीटर और यह विश्व की सबसे लंबी नदियों में से एक है। और इसका अपवाह तंत्र तीन देश तिब्बत, भारत व बांग्लादेश में विस्तृत है। यह भारत में 916 किलोमीटर में बहती है। कितना? 916 किलोमीटर में बहती है। अगर हम इसके नाम की बात करें तो तिब्बत में इसका स्थानीय नाम सांगपो नदी है। कौन सा? सांगपो नदी है, सांगपो नदी है तिब्बत में, ठीक है। और बांग्लादेश में इसे जमुना नदी के नाम से जाना जाता है। किस नाम से दोस्तों? जमुना नदी के नाम से जाना जाता है बांग्लादेश में, ठीक है। और ब्रह्मपुत्र नदी पर ही विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली स्थित है। माजुली नदी द्वीप किस पर स्थित है? तो ब्रह्मपुत्र नदी पर ही स्थित है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में, भारत में वह कौन सा राज्य है जिसने सर्वप्रथम राज्य के सभी घरों की छतों पर वर्षा जल संचयन की संरचना का निर्माण अनिवार्य कर दिया है? यानी कि ऐसा भारत का कौन सा राज्य है जिसने वर्षा के जलों को इकट्ठा करने के लिए अपने सभी नगरवासियों को अपने छत पर क्या किया है, ऐसा निर्माण करने के लिए कहा है जिससे कि वर्षा का जल संचय किया जा सके। केरल, महाराष्ट्र, पंजाब या फिर तमिलनाडु। तो कहाँ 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 पर अनिवार्य किया गया है? तमिलनाडु में। वर्षा जल संचयन वर्षों के पानी को प्राकृतिक तालाब या टंकियों में संग्रहण और भंडारण करने की एक टेक्निक है। और तमिलनाडु भारत का वह पहला राज्य है जिसने वर्षा जल संचयन की संरचना के निर्माण को सभी घरों की छतों पर अनिवार्य बना दिया है। अगर हम बात करें कि यह योजना कब से लागू हुई है तो यह योजना जो है वह वर्ष 2001 से लागू हो गई है तमिलनाडु में। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बांग्लादेश के ग्रामीण बैंक का संस्थापक कौन था? एस आर हासिम, महबूब उल हक या फिर मोहम्मद यूनुस या फिर मोहम्मद तालिब। तो कौन थे? वह थे मोहम्मद यूनुस। बांग्लादेश के ग्रामीण बैंक के संस्थापक कौन थे? मोहम्मद यूनुस थे। और यह बैंक गरीब लोगों को स्वरोजगार के लिए सामूहिक रूप से लोन देता है और इन्हें वर्ष 2006 में नोबेल शांति का पुरस्कार प्रदान किया गया था मोहम्मद यूनुस को। ठीक है दोस्तों, क्या प्रदान किया गया था? शांति के लिए नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था। कब प्रदान किया गया था? 2006 में। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा अवक्षेपण या वर्षण का रूप नहीं है? निरपेक्ष आर्द्रता, वृष्टि, सहिम वृष्टि या कर का पात। तो कौन सा इसमें से अवक्षेपण या वर्षण का रूप नहीं है? वह है आपका निरपेक्ष आर्द्रता। वायुमंडल में मौजूद जलवाष्प की वास्तविक मात्रा को निरपेक्ष आर्द्रता कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, किसे? वायुमंडल में मौजूद जलवाष्प की वास्तविक वास्तविक एक्चुअल मात्रा को ही निरपेक्ष आर्द्रता कहा जाता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है कि माल और सेवा कर, जिसे हम लोग जीएसटी कहते हैं, यह भारत में कब प्रारंभ किया गया? जुलाई 2017, जनवरी 2017, फरवरी 2017 या फिर अप्रैल 2017 में? तो यह जुलाई 2017 में लागू किया गया था। अगर हम बात करें कि जो जीएसटी है वह किस प्रकार का कर है, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट, तो यह एक इनडायरेक्ट कर है, अप्रत्यक्ष कर होता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिल्ली के सुरक्षा प्राचीर में निम्न में से कौन सा इब्न बतूता के द्वारा सबसे उत्तम दरवाज़ा बताया गया है? दिल्ली दरवाज़ा, मांडवी दरवाज़ा, गुल दरवाज़ा या बदायूं दरवाज़ा? तो किसे बताया गया है? वह बताया गया है दिल्ली दरवाज़ा को। दिल्ली दरवाजे को इब्न बतूता द्वारा उत्तम दरवाज़ा कहा गया है। अगर हम इब्न बतूता की बात करें तो इब्न बतूता द्वारा अरबी भाषा में लिखा गया उसका यात्रा वृतांत है जिसे रेहला कहा जाता है। उसी में उसने इस बात का वर्णन किया गया है कि दिल्ली दरवाज़ा जो है वह सबसे उत्तम दरवाज़ा है। ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और केवीएस की तैयारी करने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिएगा।